जय मसीह की प्रिय भाई और बहनों, स्वागत है आप सभी का Masih TV YouTube channel में। तो दोस्तों, आज हम जानेंगे कि क्या एक मसीही शराब पी सकता है या नहीं। बहुत सारे लोग कहते हैं कि हाँ, मसीही लोग शराब पी सकते हैं। बहुत सारे लोगों का मानना है कि मसीही लोग शराब नहीं पी सकते हैं। जो लोग ये मानते हैं कि मसीही लोग शराब पी सकते हैं, उनका कई वचन बाइबल से दिखा के वो बताते हैं कि हम शराब पी सकते हैं, और कई वचनों के साथ वो कारण भी दिखाते हैं, जैसे कि शादी विवाह या अन्य किसी शुभ अवसर पे वो ये मानते हैं कि हम शराब पी सकते हैं। और कई लोगों का मानना ये भी है कि जब हम दुख की घड़ी में होते हैं, मुसीबत की घड़ी में होते हैं, टेंशन में होते हैं, उस समय हम शराब पी के अपने टेंशन को दूर कर सकते हैं। तो ये सारे कारण दिखाते हैं। और बहुत सारे लोगों का ये मानना होता है कि नहीं, मसीही लोग शराब नहीं पी सकते हैं, और वो भी कई वचनों को दिखाते हैं। वो दिखाते हैं कि शराब पीना बाइबल में पाप है। तो आइए इन सारी चीज़ों को डिटेल में जानते हैं कि क्या सही है क्या गलत है। सबसे पहले हम पहला पक्ष देखेंगे जो मानते हैं कि शराब पी सकते हैं शादी विवाह अन्य किसी शुभ अवसर पे, बर्थडे पार्टी में या दुख की घड़ी में। वो कौन सा वचन दिखाते हैं जिससे कि वो शराब पीते हैं? सभोपदेशक नौ सात, अपने मार्ग पर चला जा, अपनी रोटी आनंद से खाया कर और मन में सुख मानकर अपना दाख मधु पिया कर, क्योंकि परमेश्वर तेरे कामों से प्रसन्न हो चुका है। पहला ये वचन। दूसरा वचन सभोपदेशक तीन तेरह, और यह भी परमेश्वर का दान है कि मनुष्य खाए पिए और अपने परिश्रम में सुखी रहे। ये दो वचन हो गया। और तीसरा वचन ये है एक तीमुथियुस पाँच तेईस, भविष्य में केवल जल ही का पीने वाला न रह, पर अपने पेट और अपने बार बार बीमार होने के कारण थोड़ा सा दाखरस काम में लाया कर। तो ये कुछ वचन जो है वो दिखाते हैं, और ये वचन दिखा के कहते हैं हम शराब पी सकते हैं। तो अभी तक हमने पहले पक्ष के बारे में देखा कि जो लोग मानते हैं शराब पीना सही है, वो कुछ वचनों को दिखा के वो बताते हैं कि शराब हम पी सकते हैं। लेकिन अब हम दूसरे पक्ष के बारे में जानेंगे जो मसीही लोग ये मानते हैं कि शराब पीना पाप है, शराब पीने वाले परमेश्वर के राज्य में नहीं प्रवेश कर सकते हैं। वो कौन से वचन को मानते हैं? रोमियो चौदह इक्कीस, भला तो यह है कि न मांस खाए और न दाखरस पिए और न कुछ ऐसा करे जिससे तेरा भाई ठोकर खाए। यहाँ पे साफ साफ दाखरस के बारे में, शराब के बारे में लिखा है कि नहीं पीना चाहिए। नीति वचन तेईस बीस, दाख मधु के पीने वाले में न होना और न मांस के अधिक खाने वाले की संगति करना। और भी बाइबल में वचन है जो हमें ये सिखाते हैं कि हमें दाखरस यानी कि शराब नहीं पीना चाहिए। जैसे कि जब हम बाइबल में पढ़ते हैं एक कुरिन्थियों छः अध्याय दस वचन, वहाँ पे लिखा है न चोर न लोभी न पियक्कड़ न गाली देने वाले न अंधेर करने वाले परमेश्वर के राज्य के वारिस होंगे। यानी पियक्कड़ लोग परमेश्वर के राज्य के बिल्कुल भी वारिस नहीं होने वाले हैं। और भी वचन है पियक्कड़ या मारपीट करने वाला न हो, वरन कोमल हो और न झगड़ालू और न लोभी हो। यानी जो प्रभु की सेवा करते हैं उन्हें झगड़ालू, लोभी और पियक्कड़ नहीं होना है। वैसे ही एक तीतुस तीन आठ में लिखा है, वैसे ही सेवकों को गंभीर होना चाहिए, न दो रंगी, न पियक्कड़ और न नीच कमाई का लोभी। ये सारी चीज़ें नहीं होना चाहिए। यानी कि जो परमेश्वर के सेवक हैं उन्हें पियक्कड़पन में नहीं होना चाहिए। तीतुस एक साथ में लिखा है, क्योंकि अध्यक्ष को परमेश्वर का भंडारी होने के कारण निर्दोष होना चाहिए, न हठी, न क्रोधी, न पियक्कड़, न मारपीट करने वाला, न नीच कमाई का लोभी होना चाहिए। कुल मिला के ये वचन हमें ये सिखाता है कि परमेश्वर के दास को, जो परमेश्वर की, परमेश्वर को जानते हैं, यीशु मसीह को मानते हैं, उनको दारू शराब नहीं पीना चाहिए। और भी वचन है जो हमें सिखाते हैं कि परमेश्वर के राज्य में प्रवेश करने वालों को शराब नहीं पीना चाहिए। अब इन जब दोनों पक्षों की बातों को सुनते हैं तो हमें निर्णय लेना थोड़ा कठिन हो जाता है। वो भी वचन दिखाते हैं और ये भी वचन दिखाते हैं। जो ये मानते हैं कि हमें शराब नहीं पीना चाहिए वो भी वचन दिखाते हैं, और जो ये मानते हैं कि हमें शराब पीना चाहिए, दोनों पक्ष वचन दिखाते हैं। तो आइए हम निर्णय और निष्कर्ष निकालते हैं कि क्या सही है। जब हम पढ़ते हैं, जो वचन लोग दिखाते हैं कि हम शराब पी सकते हैं, तो नए नियम का मुख्य प्रसिद्ध वचन वो यही दिखाते हैं कि एक तीमुथियुस पाँच का तेईस, भविष्य में केवल जल ही का पीने वाला न रह, पर अपने पेट और अपने बार बार बीमार होने के कारण थोड़ा थोड़ा दाखरस काम में लाया कर। यहाँ पे कहा गया है थोड़ा थोड़ा दाखरस काम में लाया कर। क्यों? बीमारी के इलाज के लिए, समस्या से छुटकारा पाने के लिए। अब इसी वचन को लोग पकड़ लेते हैं सबसे पहले कि थोड़ा-थोड़ा हम शराब पी सकते हैं, पा-, जैसे पार्टी, बर्थ-, बर्थडे या अन्य किसी शुभ अवसर पे। लेकिन ये किस लिए कहा गया है? खुशी के माहौल पे नहीं, दुख के माहौल पे नहीं, ये बीमारी में यूज करने के लिए। इसके लिए मार्केट में दवाइयाँ हैं जो अल्कोहल जिसमें रहती हैं, जो हमारी समस्याओं में हमें काम में आती हैं। इसका मतलब ये नहीं कि जो ठेके पे, जो दारू के दुकान पे बिकता है वो दारू लेके आके, वो शराब लेके आके हमें पीना है, ऐसा नहीं। मेडिकल पे बहुत सारी दवाइयाँ मिलती हैं जो हमारे स्वास्थ्य के लिए अच्छे हैं और उसमें अल्कोहल भी रहता है। तो अब जो पीने वाले होते हैं यही वचन लेके वो दिखाते हैं कि हम थोड़ा-थोड़ा पी सकते हैं। अब आप ज़रा सा सोच के देखिए, जब आप थोड़ा सा पिएंगे तो थोड़ा पीते पीते ही बहुत पीते हैं। कोई भी व्यक्ति पहले जब थोड़ा सा पीता है तभी धीरे-धीरे वो ज़्यादा पीने लगता है और एक दिन वो पियक्कड़ बन जाता है और वो कहाँ गिर जाएगा, किस नाली में गिर जाएगा, किस गड्ढे में गिर जाएगा, क्या बोल रहा है उसको कुछ समझ में नहीं आता है, वो अपना आपा खो देता है। ऐसे लोग क्या परमेश्वर की सेवा करेंगे और कैसे स्वर्ग में जाएंगे? तो निष्कर्ष, निर्णय यही है कि परमेश्वर के राज्य में प्रवेश करने वाले शराब नहीं पी सकते हैं। परमेश्वर के राज्य में प्रवेश करने वाले शराब पीते हैं तो ये पाप है।
क्योंकि साफ परमेश्वर के वचन में लिखा है कि पर पियक्कड़ लोग परमेश्वर के राज के वारिस नहीं होंगे। तो उम्मीद करता हूँ इस वीडियो से आपको मदद मिली है। यदि आपका कोई सवाल है तो कमेंट बॉक्स में लिख के ज़रूर बताएं। ये वीडियो अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। हम फिर मिलेंगे अगले किसी नए विषय के साथ अगले वीडियो में। तब तक के लिए जय मसीह की।